Punjab Kesari में आप सबका स्वागत है। मैं हूं चंद्रशेखर धरनी। इस वक्त Ratanlal Kataria जी पूर्व केंद्रीय मंत्री तथा सांसद हैं जो अंबाला से हमारे साथ मौजूद हैं, बातचीत करेंगे। कटारिया जी, आपका स्वागत है पंजाब केसरी में।
नमस्कार।
कटारिया जी, Jallianwala Bagh का एक ऐतिहासिक दिन है आज। जनरल डायर ने आज के दिन ही वहां पर गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया था। आप कैसे श्रद्धांजलि देंगे अपने शहीदों को?
आज मैं जलियांवाला नरसंहार में जनरल डायर के द्वारा जो अंधाधुंध नरसंहार किया गया था, उसके अंदर जिन लोगों ने अपने शहादत दी है, मैं उनके चरणों में अपना सर नतमस्तक करता हूं। आज भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने भी उन सभी शहीदों को अपने श्रद्धा सुमन जो है वो अर्पित किए हैं और इस बात का संकल्प लिया है कि आने वाले समय में दुनिया की कोई भी ताकत भारत की तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकेगी।
कटारिया जी, जिस प्रकार से लगातार आप देख रहे हैं कि राजनीति जो है वो कहीं ना कहीं आजकल शहीदों के नाम पर ज़्यादा शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी ने जिस तरह से शहीदों Bhagat Singh के नाम पर वहाँ पर शपथ लेकर खटखड़ कलां से राजनीति की शुरुआत की, इन सब चीज़ों को आप राजनीति में किस तरह से अनुभव करते हैं?
भारत के शहीदों के चरणों में नमन करना एक बहुत अच्छी बात रही है और भारतवर्ष में आज से नहीं, जब से ये राष्ट्र बना है और जिन जिन महानायकों ने देश के लिए अपने प्राण न्यौछावर किए हैं, सारा भारत उनके अदम्य साहस और बलिदान के प्रति नतमस्तक होता रहा है। लेकिन इसे अपनी ओछी राजनीति का धंधा बनाना, उसके अंदर वोट बैंक को तलाशना, ये कोई अच्छी बात नहीं है। आज तो हिंदुस्तान की जनता बहुत जागरूक हो गई है। आज डिजिटलाइजेशन का युग चल रहा है। आज चीजें कितनी तेजी से ट्रैवल करती हैं, आम आदमी भी इस बात को चाहता है। आज तो एक्सीलेंसी की जरूरत है, आज वैल्यू बेस्ड पॉलिटिक्स की जरूरत है। ये नहीं है कि आप जो है जो वो परिक्रमा होती है, उसका जमाना अब चला गया। अब देश की जनता ऐसे लीडरों को लायक नहीं करती जिनका परिक्रमा करवाने में विश्वास है।
कटारिया जी, बात की जाए मेट्रोपॉलिटन सिटी की, पंचकुला को मेट्रोपॉलिटन का दर्जा चीफ मिनिस्टर साहब ने दिया, पीछे कार्यक्रम भी हुआ, कई करोड़ों की योजनाएं भी लागू की गई। आप सांसद हैं यहाँ से, आप क्या कहेंगे?
मैं ये कहना चाहता हूं कि आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने कुल मिलाकर जिला के लिए 800 करोड़ रुपए की नई और पुरानी सौगातें दी हैं और जो काम पूरे हुए हैं वो 5000 करोड़ रुपए के काम पूरे हुए हैं और जिनमें से ढाई हजार करोड़ रुपए से ऊपर केंद्र सरकार की परियोजनाएं वो हमारे इस जिले के अंदर लागू हुई हैं। जैसे पंचकुला से यमुनानगर जो फोर लेन बनी है और आज जिस तरह से सूरजपुर से लेकर जो फोर लेन बद्दी तक बन रही है, जो रेलवे लाइन वहाँ मंजूर जो है वो हुई है और यहीं इसी जहाँ हम बैठे हैं यहाँ पर 500 करोड़ रुपए की लागत से आयुष जो है वो एम्स बना है, आयुष एम्स यहाँ पर बना है और पंचकूला के अंदर निफ्ट बना है। यहाँ ओवर ब्रिजेस, अंडर ब्रिजेस और टेक्नोलॉजी के बहुत से यहाँ पर चीज़ें पंचकूला जिले के अंदर हो रही हैं और मेट्रो पॉलिटन सिटी बनने से अब बड़ी-बड़ी कंपनियां जो है वो पंचकूला जिले के अंदर आएंगी और बरवाड़ा क्षेत्र को औद्योगिक दृष्टि से भी जो है वो उन्नत करने का आदरणीय मुख्यमंत्री जी ने जो है वो संकल्प लिया है। मैं अभी एक हफ्ता पहले आदरणीय प्रधानमंत्री जी को मिला था और साथ में मेरी श्रीमती बंतो कटारिया भी थी। हमने हाथ जोड़कर प्रधानमंत्री जी से अंबाला लोकसभा के विकास के लिए गुहार की है और उन्होंने पूरा पूरा विश्वास दिलाया है कि मेरी सरकार जो है वो अंबाला के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। और उन्होंने ये भी कहा कि मेरा अतीत पंचकुला जिला से, अंबाला से जुड़ा हुआ है, क्योंकि मैं वहां पर सात साल रहा हूं, तो हम उसके विकास में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे।
आजकल देखा जाए राजनीतिक गतिविधियां काफी बढ़ी हुई हैं, विशेषकर पंजाब के चुनाव परिणाम के बाद दिल्ली में भी BJP सांसदों की मीटिंग हुई, राव इंद्रजीत के डिनर हुआ, इसके अलावा कृष्ण पाल गुज्जर जी के चाय पर सब सांसद इकट्ठे हुए, प्रधानमंत्री जी से भी आप लोगों की मुलाकात हुई, 10 के 10 सांसदों की, क्या रणनीति तैयार की गई?
देखिए, ये सत्र का समापन हुआ था सात तारीख को, एक दिन पहले हो गया। जब सत्र चलता है तो हम सत्र में एक बार किसी न किसी सांसद के घर आदरणीय मुख्यमंत्री जी को बुलाते हैं और जो सांसद हैं उनको जो अपने अपने लोकसभा क्षेत्र के अंदर विकास के कार्यों की जो बात आती है वो आदरणीय मुख्यमंत्री के समक्ष सारे सांसद और सारे मंत्रीगण अपनी बातों को रखते हैं और वो बातें आ, उस दिन कृष्णपाल गुर्जर के यहाँ रखी गई और जिस दिन हमारे राव साहब के यहाँ था उस दिन भी हमने मिलके यही संकल्प लिया कि पंजाब ने जो चंडीगढ़ को लेकर जो प्रस्ताव पास किया है, भारतीय जनता पार्टी उसका विरोध करती है और पहले भी सात बार पंजाब जो है वो Haryana के हितों के ऊपर जो है कुठाराघात कर चुका है। चंडीगढ़ जो है वो Haryana का था, Haryana का है और Haryana का रहेगा। मैं यहाँ से मेंबर पार्लियामेंट हूँ अंबाले से। चंडीगढ़ जो है वो सारा अंबाले का पार्ट था, खरड़ जो है वो हमारी तहसील थी, इसलिए हमारा हक उसके ऊपर पहले बनता है। हाँ, अगर कोई बातचीत होती है तो एक मुश्त फैसले होने चाहिए, उसके अंदर हिंदू हिंदी स्पीकिंग एरियाज भी आते हैं, चंडीगढ़ भी आते हैं, तो इन सब बातों के ऊपर एक मुश्त फैसला होना चाहिए। उसमें एस वाई एल का पानी का मसला भी आता है।
इन गंभीर विषयों पर एस वाई एल का हो, Haryana की राजधानी चंडीगढ़ का हो, हिंदी भाषी के क्षेत्रों का हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से भी क्या कोई चर्चा हुई सांसदों की?
देखिए, उनसे कोई डायरेक्ट चर्चा नहीं हुई है ऐसे सामूहिक तौर पर, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उनको जानकारियां ना हो, उनके संज्ञान में सारी बातें रहती हैं। और अगर कोई वक्त आया, अगर भारतीय जनता पार्टी की Haryana की इकाई प्रधानमंत्री से मिलने का कार्यक्रम बनाती है या आदरणीय मुख्यमंत्री जी अपने कैबिनेट के सहयोगियों के साथ, सांसदों के साथ मिलकर कोई प्रधानमंत्री जी से मिलने का कोई इस प्रकार का कोई कार्यक्रम बनाते हैं तो निश्चित तौर पर फिर कुछ बातें आदरणीय प्रधानमंत्री जी के संज्ञान में लाई जाएंगी।
Haryana के अंदर BJP को सत्ता में आए हुए लगभग साढ़े सात वर्ष के करीब का कार्यकाल हो गया, दो ढाई साल का वक्फा बचा है, जिस उसके बाद चुनाव होंगे, लोकसभा के भी होंगे, विधानसभा के भी होंगे। Haryana में विधानसभा के अंदर आम आदमी पार्टी जिस प्रकार से रोज दल बदल लोगों का करवा रही है और दलों से लोग शामिल हो रहे हैं, कोई BJP में तारपीडो ना हो, BJP को कोई नुकसान ना हो, इसको रोकने के लिए क्या रणनीति BJP अपना रही है? आप पुराने पॉलिटिशियन हैं, आप क्या समझते हैं?
देखिए, Haryana प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी साउंड फुटिंग के ऊपर खड़ी है। हम किसी लहर के ऊपर नहीं आए, हम काम करके यहाँ पहुंचे हैं। मैं बैठा हूं, मेरा पचास साल का संघर्ष है। हमने सर के ऊपर तख्त भी उठाए, दरिया भी बिछाई और गांव-गांव के अंदर मारे मारे फिरते रहे। डॉक्टर मंगल सेन के साथ, रामविलास शर्मा के साथ, कमला वर्मा के साथ हमने खून पसीना करके Haryana प्रदेश के अंदर भी भारतीय जनता पार्टी को पचास सालों के अंदर खड़ा किया है। और अब जब भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश की जनता ने सरकार बनाई है, पहली बार बनाई है, दूसरी बार बनाई है, हमारे मुख्यमंत्री इतने पारदर्शी ढंग से Haryana की जनता की सेवा कर रहे हैं। मैं नहीं कह रहा हूं, अभी पीछे एक सर्वे हुआ था और मैंने हिंदुस्तान टाइम्स अखबार के अंदर वो सारा देखा कि जो हिंदुस्तान के सौ ताकतवर पॉलिटिशियन, बिजनेसमैन, खिलाड़ी, एक्टर्स हैं, उन सब में से मनोहर लाल जी जो है वो बीस बाईसवें स्थान के ऊपर आज हिंदुस्तान के अंदर बहुत जबरदस्त पॉपुलैरिटी के साथ खड़े हैं। इसलिए हमें कोई चिंता नहीं है। रही बात आपकी, जब किसी पार्टी को नई नई सफलता मिलती है तो वो बहुत ऊंची छलांगे मार मार कर और बड़ी बड़ी डींगे मारते हैं। पंजाब में उनकी जीत हुई है, लोकतंत्र है, हम उसका स्वागत करते हैं और जनता को पूरा हक है कि वो किसी को भी चुने। लेकिन इसके साथ साथ इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि यूपी में तीन सौ सत्तर सीटों के ऊपर आप पार्टी ने चुनाव लड़ा, तीन सौ सतहत्तर पे जमानत जब्त। उत्तराखंड में सारी सीटों पे जमानत जब्त, और मणिपुर में तो उनका था ही क्या। गोवा के अंदर भी एक दो सीट मिली है, लेकिन बाकी सारी जगह के ऊपर जमानत जब्त हुई है। तो हम चार जगह पे जीते हैं। अगर एक जगह दूसरी पार्टी आ गई है तो हम क्यों डरें? हम इस समय विश्व की सबसे मजबूत पार्टी हैं और हम सारी चीजों के ऊपर पैनी नजर रखे हुए हैं और हमारा घर ठीक है, हम इसको और मजबूत बनाएंगे।
Kataria साहब, जिस प्रकार से जो पिंजौर में एचएमटी हुआ करती थी, कभी ट्रैक्टर उनके वर्ल्ड वाइड जाया करते थे, वहाँ पर कई चीज़ें, कई प्रोजेक्ट आने की बात पिछले दिनों की जा रही थी, जैसे सेब की मंडी का और कई चीज़ों का, वो सिलसिला कहाँ तक पहुँचा, क्या उसमें प्रोग्रेस हुई?
वो सेब की जो मंडी है उसको और डेवलप कर रहे हैं। और मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स यहाँ पर बनने जा रहे हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटी बनने के बाद आप देखना कि पंचकुला जो है गुड़गांव से भी ज़्यादा तरक्की करेगा आने वाले आठ दस सालों के अंदर। और यहाँ पर धड़ाधड़ लोग इंडस्ट्री लगा रहे हैं, चार सौ चार सौ करोड़ रुपए की इंडस्ट्री एक एक जो है एंट्रीप्रेन्योर बिजनेसमैन यहाँ पर लगा रहा है, तो उससे सारे रास्ते खुलने वाले हैं। और मैं देख रहा हूँ कि आप देखिए, आज पिछले पाँच छः महीने में यहाँ पर प्रॉपर्टी के रेट भी दो तीन गुना हो गए हैं। आपको एक इंच भी जमीन शहजादपुर तक नहीं मिलेगी। सब जगह विकास की बातें हो रही हैं, लोग आ रहे हैं धड़ाधड़ काम शुरू करने के लिए।
धन्यवाद। तो ये हैं Ratanlal Kataria, सांसद हैं BJP के अंबाला से और इसके अलावा केंद्रीय मंत्री रहे हैं। Ratanlal Kataria का दावा है कि मेट्रोपॉलिटन बनने के बाद गुड़गांव से ज़्यादा गतिशील और विकासवान होगा पंचकुला। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कर्मभूमि सात साल पंचकुला रहा है, उनका विशेष नाता और विशेष लगाव जो है पंचकुला और Haryana से हमेशा रहा है। Haryana की हर समस्या, चाहे वो चंडीगढ़ की हो, राजधानी की हो, एसवाईएल की हो, प्रधानमंत्री जी से अछूती नहीं है। कैमरामैन संजय सिंह के साथ चंद्रशेखर धरनी, पंजाब केसरी टीवी, चंडीगढ़।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।